नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। पति पत्नी के बीच अक्सर विवाद होते रहते हैं और कई बार ये विवाद इतने बढ़ जाते हैं कि नौबत तलाक तक आ जाती है और तब नौबत आती है भरण पोषण भत्ते की, जिसे गुजारा भत्ता और maintenance allowance भी कहा जाता है। इसी गुजारे भत्ते को स्ट्रीमलाइन करने के लिए हमारे देश की सर्वोच्च अदालत यानी कि Supreme Court ने नई गाइडलाइंस जारी की हैं। Supreme Court ने कहा है कि अब गुजारे भत्ते के लिए दाखिल आवेदन की तारीख से ही गुजारा भत्ता मिलेगा। साथ ही वैवाहिक विवाद में पक्षकारों को अपनी संपत्ति और देनदारी का ब्यौरा देना होगा। लेकिन यहाँ पर समस्या ये है कि Supreme Court के मुताबिक इसके लिए कोई स्ट्रैटेजिक फॉर्मूला नहीं है कि गुजारा भत्ता कैसे तय होगा। इस फैसले के पीछे Supreme Court की मंशा तो सही है, लेकिन यहाँ सोचने वाली बात यह है कि इसका आकलन कैसे होगा कि गुजारा भत्ता कितना मिलेगा। भले ही कोर्ट ने कह दिया हो कि ये पार्टियों के स्टेटस पर निर्भर करेगा, साथ ही पत्नी की ज़रूरत, बच्चों की पढ़ाई, पत्नी प्रोफेशनल तरीके से पढ़ी है या नहीं, उसकी आमदनी क्या है, क्या उसकी आमदनी से जीवन निर्वाह हो सकता है, क्या शादी से पहले से वो नौकरी करती थी, क्या शादी के दौरान नौकरी में थी, क्या वो नॉन वर्किंग है, इन तमाम बिंदुओं को देखना होगा। लेकिन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इन सभी बिंदुओं का आकलन करना कितना ज़्यादा मुश्किल है और इसमें गड़बड़ झोल करने के कितने चांसेस हैं। Supreme Court के इस फैसले में जितनी बारीकियों को ध्यान में रखा गया है, उतना ही मुश्किल है किसी भी पक्ष से इन सभी चीज़ों को लेकर पारदर्शिता की उम्मीद करना। कोर्ट की judgment में ये भी कहा गया है कि पति की हैसियत के हिसाब से गुजारा भत्ता तय होगा और उसके खुद के परिवार की उस पर कितनी जिम्मेदारी है ये भी देखना होगा। यहाँ इस बात को समझना होगा कि जहाँ हमारे देश में लोग income टैक्स से बचने के लिए, जो कि हर नागरिक का दायित्व है, उससे बचने के लिए एक से एक तोड़ निकाल लेते हैं, तो कोई भी पक्ष अपनी हैसियत और अपनी जिम्मेदारियों को कितनी आसानी से घटा बढ़ा सकता है। ये गाइडलाइंस maintenance allowance की व्यवस्था को स्ट्रीमलाइन करने के लिए हैं। अब हम आपको बताते हैं कि ऐसा करने की जरूरत आखिर क्यों पड़ी। दरअसल फैमिली कोर्ट, जिला अदालतों और मजिस्ट्रेट कोर्ट में हजारों की संख्या में तलाक के मामले चलते रहते हैं। इतना ही नहीं, जब कोई पक्ष संतुष्ट नहीं होता तो वह High Court और उसके बाद Supreme Court में अपील करता है। नतीजा ये कि ये प्रक्रिया लंबी होती चली जाती है। इसके साथ ही जितने लोग उतने ही कानून, हर मामला कुछ नई कहानियां बयां करता है। बस अगर कुछ कॉमन होता है तो वो है शादी के बाद उत्पन्न हुआ तनाव, जो कि बाद में विवाद का रूप ले लेता है। अलग-अलग अदालतें इतने फैसले सुना देती हैं कि वकीलों तक को याद रखना मुश्किल हो जाता है। इसी व्यवस्था को स्ट्रीमलाइन करने के लिए Supreme Court ने नए दिशा निर्देश जारी किए हैं।
Supreme Court की कोशिश है कि शादी से जुड़े विवादों की सुनवाई में एक रूपता आए। कोर्ट ने कहा है कि हर केस के लिए एक सा फॉर्मूला तय नहीं किया जा सकता। ये केस टू केस आधार पर तय होना चाहिए, लेकिन ये एकरूपता तभी आएगी जब दोनों पक्षों से सही जानकारी मिलेगी। इस फैसले की सबसे खास बात यह है कि सर्वोच्च अदालत ने अपनी जजमेंट में महिलाओं की education और उनके lifestyle हर पहलू को ध्यान में रखा है। साथ ही Supreme Court ने अदालतों से ये भी कहा है कि अगर पत्नी पढ़ी लिखी और प्रोफेशनली क्वालिफाइड है, लेकिन बच्चों या बुजुर्गों की देखभाल के लिए बरसों से घर पर ही रह रही है, तो ये समझना होगा कि तत्काल उसे कोई नौकरी नहीं मिल पाएगी। अगर पत्नी कामकाजी है और वो कमाती है तो ये देखना ज़रूरी होगा कि परिवार में रहते हुए जैसी lifestyle उसकी थी वो आगे भी कायम रहे। यानी कि महिलाओं को अपनी जीवन शैली से कोई भी समझौता करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Supreme Court अपने इस निर्णय पर तब पहुंची जब उसने Delhi High Court के केस में Facebook पोस्ट पर देखा कि पति एक शानदार जीवन शैली जी रहा है, जिसमें वो महंगे कैमरे का उपयोग करते हुए दुनिया के विभिन्न हिस्सों में वाइल्ड लाइफ की तस्वीरें खींच रहा था। बच्चों के लिए भी इस जजमेंट में खास प्रावधान है, जिसकी मदद से न सिर्फ उनकी मूल ज़रूरतों के लिए जैसे कि खान-पान, पढ़ाई, कपड़े, रहने, डॉक्टरी खर्च, बल्कि इसमें उनकी कोचिंग क्लासेस और वोकेशनल कोर्सेज को भी ध्यान में रखा गया है। जब माता-पिता में विवाद होता है तो बच्चे भी मानसिक तनाव से तो गुजरते ही हैं, साथ ही सिंगल अभिभावक को अपने बच्चे को लेकर आर्थिक दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है। लेकिन कोर्ट ने यह सुनिश्चित किया है कि अब ऐसा ना हो। कोर्ट ने अपनी जजमेंट में एक और खास प्रावधान शामिल किया है, जिसके तहत आवेदक के लिए भी नियम बनाए गए हैं। दरअसल समस्या ये आती है कि एक पक्ष कई मर्तबा झूठे केस या एक से अधिक कानूनों के तहत दूसरे पक्ष को परेशान करता है, लेकिन अब कोई भी पक्ष ऐसा नहीं कर सकेगा, क्योंकि अब उसे ये बताना होगा कि उसने किस कानून के तहत किस अदालत में पहले से केस कर रखा है। नई व्यवस्था से कोर्ट को पता होगा कि आवेदक वाकई में पीड़ित है या सिर्फ परेशान करने के लिए केस कर रहा है। यदि किसी कोर्ट से गुजारे भत्ते को लेकर कोई आदेश आ चुका है और उसमें बदलाव करना है तो आवेदक को उसके बारे में बताते हुए अपना आवेदन देना होगा। गुजारा भत्ता किस दिन से शुरू किया जाए, इसे लेकर भी स्पष्ट आदेशों की कमी थी। इस वजह से Supreme Court ने साफ किया कि जिस दिन आवेदक maintenance allowance के लिए आवेदन करेगा या करेगी, ये उसी दिन से मान्य होगा। जजमेंट कहता है कि गुजारा भत्ता आवेदन की तारीख से मिलना चाहिए, क्योंकि मुकदमा कितना लंबा खिंचेगा यह आवेदक के हाथ में नहीं होता। दरअसल पति पत्नी के बीच विवाद होने पर जब कोर्ट की कार्रवाई शुरू होती है, उसमें शुरू से लेकर आखिर तक जो खर्चा होता है उसे भी ध्यान में रखा गया है।
अब हम आपको बताते हैं कि अगर कोई व्यक्ति समय पर गुजारे भत्ते का भुगतान नहीं करता तो उसके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी। Supreme Court ने इस संबंध में स्पष्ट किया है कि यदि गुजारा भत्ता का आदेश हो चुका है तो हिंदू मैरिज एक्ट के सेक्शन 28 ए, घरेलू हिंसा कानून के सेक्शन 20 छह या सीआरपीसी के सेक्शन 128 के तहत संबंधित पक्ष पर भुगतान का दबाव बनाया जा सकेगा। यदि इसके बाद भी वो गुजारा भत्ता नहीं चुकाता तो सीपीसी के सेक्शन इक्यावन, पचपन, अट्ठावन, साठ के तहत सिविल कोर्ट से मनी डिक्री यानी कि कुर्की की कार्रवाई की जा सकती है। दरअसल डिक्री किसी कोर्ट के निर्णय की औपचारिक अभिव्यक्ति है जिसके अंतर्गत कोर्ट पक्षकारों के अधिकारों की घोषणा करती है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।